इस बीच मध्यप्रदेश की सरकार निवेश और रोजगार बढ़ाने को लेकर नए कदम उठाने जा रहे हैं मध्यप्रदेश में विए बड़ी जौनकारी सामने आ रहे हैं मध्यप्रदेश में निवेश और रोजगार बढ़ाने की तयारी में सरकार है Global Investor Summit की तयारी में CM शिवराज जोट चुके हैं और दिली में कई देशों के राज़ूतों निवेशा को उससे मुलाकात करेंगे CM शिवराज का मध्यप्रदेश में निवेश पर जोर है दरसल दिली में कई देशों के राज़ूतों से CM शिवराज मुलाकात करेंगे मध्यप्रदेश में लोग इंवेस्ट करें बड़े घराने इंवेस्ट करें और उसको लेकर CM शिवराज लगतार एक्टिव नजर आ रहे हैं और लगतार मुलाकात भी कर रहे हैं चलेंगे एक बर फिर राज़दानी बुपाल बात करेंगे सयोगी अम्रितानशी जोशी से अम्रितानशी CM शिवराज लगतार जोर दे रहे हैं कि मध्यप्रदेश में निवेश हो उनके प्रयासों का जमीनी इस्तर पर असर कितना नजर देख पा रहे हैं देश बनानी की और अग्रिसर है और इसी को लेकर जो है निवेश और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए CM शिवराज लगतार प्रयास कर रहे हैं कि जादा से जादा निवेशक चाहे वो विदेशी हो या देश की निवेशक हो वो मध्यप्रदेश में आकर इन्वेस्ट करें इन दौर में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो होने वाला है जनवरी के महा में इसको लेकर जादा से जादा निवेश लेने के लिए जो हैं लगातार अब दोरों पर रहने वाले हैं वो दिल्ली जाने वाले हैं पुर्णे जाने वाले हैं बैंगलोर भी वो जाएंगे वहाँ पर निवेशकों से मुलकात करेंगे और इसी बीच 20 से 21 अक्टूबर के आस पास वो दिल्ली पहुँचेंगे जहाँ पर कई इसको लाने की तैयारी हाँ पर मदुपडेश सरकार कर रही है कि जादा से जादा जो इंडस्ट्रियल एरियाज हैं चाहे हम पीतंबूर की बात करें धार की बात करें महाँ पर बड़ी से बड़ी फैक्टरियों का सेट अप हो हाली में मदुपडेश को जो है 15 करोड का नि इंवेस्ट करने वाली है और भी कई चीजों की कंपनिया जो है आपर आकर इंवेस्ट कर रही है लेकिन विशकों से मुलाकात कर जो विदेशी निवेश है उसकी यहाँ पर राक होलने के लिए तयार है पूरी तरीके से सीम शिवराज आज दूतों के साथ बैटक करेंगे तमाम अधिकारी में उनके साथ दिल में पोचिंगे विदेशी निवेशिकों की राक होलने के लिए भी तयार है विल्कुल सटीक बात करेंगे आपने बहुत शुक्रिया खवर को विस्तार से बताने के लिए बातश्यूत करने के लिए